हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आज मैं आपको बताने जा रही हूँ चने की सब्ज़ी। बहुत ही आसान तरीके से झटपट बन जाती है और कोई दिक्कत नहीं होती इसमें। सबसे पहले आप मसाले देख लीजिए कि मैंने सारे मसाले निकाल के और प्याज और लहसुन छील के काट लिए हैं और मिर्ची और ये एक आलू मैंने ली थी, उसे मैंने बारीक बारीक काट के रख लिया है। जैसे आप लोग पनीर के पीस करते हैं उस टाइप में आप आलू काटिएगा, ज़्यादा अच्छा लगता है देखने में। तो मैंने महीन महीन इसको कतर लिया है और अब मैं आपको दिखा रही हूँ, ये है एवरेस्ट का मीट मसाला जो पाँच रुपये का पाउच आता है और ये छोले मसाला है राजेश का। आप हल्दी, मिर्चा, धनिया और ये देखिए लहसुन, प्याज, मिर्ची, अदरक, टमाटर है जो मैंने काट के रख लिया है, आप देख सकते हैं। और अब मैं इसे मिक्सी जार में सारा मसाला डाल दूँगी और जो मैंने टमाटर रखा था उसे भी बारीक बारीक कतर के इसमें डाल इसमें डाल दूँगी मैं। आप देख सकते हैं कि मैंने टमाटर को काट लिया है और इसे बारीक बारीक पीस करके इसके इसमें डाल दूँगी। इस तरह आप सब्ज़ी बनाएंगे, बहुत ही स्वादिष्ट सब्ज़ी बनेगी। प्लीज़ एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा और जैसे आप लोग मुझे सपोर्ट कर रहे हैं वैसे ही प्लीज़ करते रहिएगा। आपने बहुत प्यार दिया है मुझे, आपने कमेंट करके मुझे बताया, मेरा उत्साह बढ़ाया है, तभी मैं आज फिर आपको बहुत ही बढ़िया रेसिपी बता रही हूँ और बहुत ही आसान तरीके से। ये सारे मसाले भी हम इसी में डाल लेंगे, हल्दी, मिर्ची, धनिया और हींग। ये भी हींग भी मैं इसी में पीस लेती हूँ। आप सोच रहे होंगे कि हींग का तड़का मैं नहीं लगाती, लेकिन हींग जब आप पीस के इसी मसाले में डालेंगे उसका स्वाद अलग ही आएगा। ये दोनों मसाले मैंने ले लिए हैं, आधी आधी चम्मच एक साथ ही मैंने इसमें डाल दिया है। और अब हम इसे बारीक पीस लेंगे अच्छे से। और आलू ये मैं बार बार आपको इसलिए दिखा रही हूँ कि मैंने उबाली नहीं, आलू कच्ची है और चने भी मेरे कच्चे ही हैं। एक कढ़ाई मैंने चढ़ा दी है गैस पे और उसे गर्म होने देंगे थोड़ी देर। अब हम पहले मैं इसे ऑन करूँगी गैस को और उसे अब हम गर्म होने देंगे। थोड़ा सा तेल डाल देंगे, ज़्यादा तेल मत डालिएगा, थोड़े तेल में ही ये अच्छे से तल जाएगा क्योंकि ज़्यादा आलू है नहीं, एक ही आलू है। तो तेल आप एक चम्मच बड़ा डाल देंगे तब भी उसके लिए परफेक्ट होगा। तेल हमारा गर्म हो रहा है और मैंने उसमें आलू को डाल दिया है। अब हम इसे गोल्डन ब्राउन होने तक तलेंगे आलू को। अच्छे से कुरकुरी हो जाए ये आलू तभी आप इसको निकालिएगा। आप देख रहे हैं कि मैं इसे और आंच को तेज़ कर दीजिएगा। प्लीज़ प्लीज़ एक बार ये बनाकर ज़रूर देखिएगा मेरी तरह सब्ज़ी आप लोग। मुझे विश्वास है कि आप लोग फिर इसी तरह सब्ज़ी आप बनाएंगे हमेशा। जैसे मैं आपको बता रही हूँ, चने उबाल कर अगर आप बनाते हैं तो उसका स्वाद चला जाता है क्योंकि उबलने पर स्वाद कुछ कम हो जाता है।
और ये देखिए, मैंने आलू तल के निकाल ली है। हमारी आलू गोल्डन ब्राउन हो चुकी है और हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे सारी आलू। आप देख सकते हैं थोड़ी थोड़ी करके मैं सारी आलू निकाल रही हूँ। और मैंने सारी आलू देखिए निकाल के प्लेट में अलग रख ली है। अब हम एक कुकर चढ़ा देंगे। अब हम कुकर चढ़ा के उसमें तेल डाल देंगे। पहले गैस को ऑन कर लेंगे। और ये देखिए मैं सौंफ और जीरे का तड़का लगाऊँगी इसमें। थोड़ी सी, बिल्कुल थोड़ी सी सौंफ है, एक चौथाई चम्मच आप समझ सकते हैं। और इसमें मैं डालूँगी डेढ़ बड़ा चम्मच रिफाइंड। मैं रिफाइंड से बना रही हूँ। आप सरसों का तेल भी यूज़ कर सकते हैं, जो आपको पसंद हो। और इसमें मैंने तेल डाल दिया है, अब मैं इसे गर्म होने दूँगी। ये देखिए मसाला मैंने पीस लिया है बारीक। और तेल जब अच्छे से गर्म हो जाए तब आप इसमें मसाला डालिएगा। अभी मैं आपको दिखाऊँगी। सबसे पहले मैं इसमें तड़का लगाऊँगी सौंफ और जीरे का। मैं सौंफ हर सब्ज़ी में डाल देती हूँ ताकि हाजमा सही रहे। chana की सब्ज़ी और ये छोला, ये गैस भी बनाता है, इसीलिए मैं सौंफ हर सब्ज़ी में डाल देती हूँ क्योंकि छोटे बच्चे भी खाते हैं इसे। तो सौंफ और हींग ज़रूर डालिएगा सब्ज़ी में। तो मैंने सौंफ और जीरा डाल दिया है। हींग तो मैंने पहले ही पीस ली थी मसाले में। अब हम मसाला डालेंगे। आप देख सकते हैं जब मैंने मसाला डाला है तो कितना धुआँ उड़ रहा है, क्योंकि तेल बहुत गर्म था। और इतने ही गर्म तेल में डालिएगा, अच्छे से डालिएगा ताकि आपका हाथ ना जले, थोड़ा दूर करके। और देखिए, और सबसे इम्पोर्टेंट मैं चीज़ बताने जा रही हूँ कि मैं मसाला हमेशा इसका कुकर का ढक्कन लगा के इसमें सीटी दो लगा देती हूँ और फटाफट मसाला मेरा पक जाता है अच्छे से। आप देख सकते हैं मैं इसका ढक्कन लगा दूँगी और इसमें दो सीटी लगा दूँगी और मसाला फटाफट पक जाएगा। देखिए, और तुरंत ही मैं सीटी को निकाल देती हूँ और मैं भी आपको दिखाऊँगी कि देखिएगा कितना बढ़िया मसाला पक चुका है मेरा और तेल भी वो छोड़ दे चुका होगा। देखिएगा अभी आप आप देख सकते हैं कि फटाफट मेरा मसाला पक चुका है और तेल इसका अलग हो चुका है। थोड़ी देर हम इसे ऐसे ही चलाएंगे गैस तेज़ करके और उसके बाद हम इसमें चने डाल देंगे। देखिए मैं थोड़ी देर इसे भून रही हूँ, आपको दिखा रही हूँ कि देखिए इसका तेल अलग हो चुका है। और अब हम इसमें डालेंगे कच्चे चने। आप देख सकते हैं ये देखिए कच्चे चने हैं, ये उबले नहीं हैं। और मैं आपको इसलिए बार बार दिखा रही हूँ ताकि आप ये मत सोचें कि मैंने उबाल के चने डाले हैं इसमें। इसमें मैंने कच्चे ही चने डाले हैं, उबालने का कोई झंझट नहीं है। ना आपको आलू उबालना है, ना आपको चने उबालने हैं। और आप एक बार बिना उबाले चना बना कर देखिएगा जैसे मैं बना रही हूँ बार बार आप उसी तरह बना कर खाएँगे। और पूरा परिवार आपसे कहेगा कि मम्मी प्लीज़ छोले मत, चने मत उबालिएगा। <laughs> इसीलिए मैं चने कभी उबालती नहीं हूँ। और अब हम इसमें डालेंगे पानी। तो पानी मैं तो अंदाज़ से डाल लिया है मैंने तो आप इसमें एक से डेढ़ गिलास तक पानी डाल सकते हैं। मैं चार लोगों के लिए बना रही हूँ, मैं पानी अंदाज़ से ही डाल लेती हूँ। और मैंने इसमें नमक डाल दिया है स्वादानुसार और थोड़ा सा इसे चला देंगे। बस इसकी लीड लगा दीजिए। आलू अभी हमें नहीं डालना है। आलू जब हमारी सब्ज़ी पक जाएगी तब डालना है। तो हम इसमें लीड लगा देंगे और थोड़ा गैस को मध्यम आंच पे कर देंगे गैस। देखिए हमारी, मैंने छः सीटी इसमें लगाई थी धीमी करके, ज़्यादा धीमी मत करिए, मीडियम पे रखिएगा। और छः सीटी में हमारा चना बिल्कुल गल चुका है, आप देख सकते हैं चना गल गया है बिल्कुल। और हाँ, अब हम इसमें डालेंगे जो मैंने तलकर आलू रखे थे, आप देख सकते हैं मैंने चना बनाने के पूरा बाद में आलू डाला है। और मैंने ये इसलिए किया है ताकि अगर आप पहले ही डाल देंगे और छः सीटी इसमें लगा देंगे तो आलू का पता ही नहीं चलेगा कि कहाँ गया, एकदम गल जाएगा। तो चने बनाने के बाद लास्ट में आलू डालिए और देखिए कितनी बेहतरीन सब्ज़ी बनकर तैयार हो चुकी है। आप खाएंगे तो उंगलियां चाटते रह जाएंगे। और एक बार प्लीज़ इस तरह बनाकर ज़रूर खाइएगा। और देखिए मेरी सब्ज़ी बिल्कुल रेडी हो चुकी है। और आइए सब मिलकर खाते हैं और मज़ा लेते हैं इस स्वादिष्ट सब्ज़ी का। एक बार ज़रूर बनाइएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।